Hello ji and welcome everyone, welcome to the channel. आज हम पढ़ने वाले हैं NCERT solution chapter 8 English का चैप्टर 1, जिसको हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है, जिसका नाम है the best Christmas present in the world. बड़ी अच्छी और इमोशनल सी कहानी है जिसको ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो देख लिया वो वीडियो तो वेल एंड गुड, नहीं देखी तो जाके देख लो जी, कितना टाइम लगना है। चलो let's start. Question number 1। अब ये देखो मैं बता देता हूँ, Question Answers करने के बाद आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस भर जाने वाला है कि आप इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए आप कर लोगे। इतने डिटेल में मैंने ऑलरेडी समझा दिया स्टोरी, उतने ही डिटेल में क्वेश्चन आंसर समझ लेंगे बस, फिर और क्या चाहिए लाइफ में यार अच्छे नंबर लाने के लिए। Okay let's start. Question number 1 कह रहा है जी, what did the author find in a junk shop. Author को उस जंक शॉप की दुकान, उस कबाड़ की दुकान में क्या दिखा? तो क्या दिखा? The author found a very old nineteenth century roll top desk in a junk shop. Important word है यहाँ पे रोल टॉप डेस्क, ये लिखोगे नहीं नंबर नहीं मिलेंगे। It was made of oak, लकड़ी ओक से बनी थी वो। उसकी कंडीशन बहुत ही गंदी थी, वो टूटी फूटी थी कई पीसेस में, और उसके एक लेग्स क्लमजीली बेंडेड थे, and there were scorch marks, यानी कि जले हुए के निशान भी थे उस पर। ठीक है, तो ये सब आपको बताना पड़ेगा for good marks, right. Next, what did he find in a secret drawer, who do you think had put it in there, यानी कि उसे सीक्रेट ड्रॉअर में क्या मिला और आपके अकॉर्डिंग वो वहां किसने रखा होगा, ये सवाल है। समझते हैं। तो भाई जो सीक्रेट ड्रॉअर थी, जैसे ही देखो जो हमारा ऑथर था वो उसको सा-, घर आके ना अपनी जो टेबल थी उसको रिपेयर कर रहा था। रिपेयर करते करते एक बड़ी अटकी हुई ड्रॉअर थी जिसको खोलने के लिए उसने थोड़ा जोर लगाया और अंदर मिला एक सीक्रेट ड्रॉअर। उसमें रखा था एक सीक्रेट सामान, एक डिब्बी। अब समझते हैं, सीक्रेट ड्रॉअर में the author found a small tin box. There was a piece of lined note paper sellotaped to its top. यानी कि उस पर एक नोट था जो कि उस पर टेप से, सेलो टेप से चिपकाया हुआ था, जिस पे लिखा था Jim's last letter received on January 25, 1915 to be buried with me when the time comes. और उस पर लिखा हुआ था कि ये मेरे साथ गाड़ दिया जाए जब भी मेरा टाइम आए। तो ये लाइन याद रखनी है। Most likely, it was put there by Mrs. Macpherson, who was Jim's wife. Her name and address were on the envelope inside the box. तो किसने लिखा होगा ये? ये लिखा था मिसेस मैकफरसन ने, यानी कि जिम की वाइफ ने। क्यों? क्योंकि उनको भूलने की बीमारी थी, दिक्कत थी, वो भूल जाती थी। तो उन्होंने लिखा है कि भाई ये जिम का लास्ट लेटर है वो, और ये इसको ना जब भी मेरी डेथ हो इसे प्लीज़ मेरे साथ दफना देना। उसने ये लिखा है वो। Who had written the letter to whom and when? अगला क्वेश्चन है कि वो लेटर किसने लिखा था, किसको लिखा था और कब लिखा था। तो ये लेटर लिखा था जिम मैकफरसन ने, जो कि एक ऑफिसर थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर टाइम के, ज-, जो किसकी साइड से थे, वो थे ब्रिटिश की साइड से। Written the letter to his wife, Connie नाम की उनकी वाइफ थी, कॉनी मैकफरसन, उनको लिखा था 26 दिसंबर 1914 में। ठीक है। Why was the letter written, what was the wonderful thing that had happened. पहली बात तो लेटर क्यों लिखा था और उसमें क्या था ऐसा जो वंडरफुल थिंग हुई थी। देखो, Jim wrote the letter to his tell his wife about a wonderful thing that had happened on Christmas Day. तो एक बड़ी मस्त चीज़ क्रिसमस वाले दिन हुई थी। वो क्या हुआ था, जो ब्रिटिश और जर्मन्स थे जो कि वॉर में थे कल तक, आज वो सब मिलजुल के नो मैंस लैंड पे साथ में क्रिसमस एंजॉय कर रहे थे। उन्होंने साथ में ड्रिंक्स पी, बातें करी, गेम्स खेले, फुटबॉल का मैच भी खेला और एक पूरा पीस वाला माहौल बनाया ऑन क्रिसमस, और साथ में कैरल्स गाए, बहुत मस्ती करी। What jobs did Hans Wolf and Jim McPherson have when they were not soldiers? तो जिसने कहानी को अच्छे से पढ़ा होगा ना वही इस क्वेश्चन का आंसर दे सकता है। हमने अच्छे से पढ़ा है तो हम आराम से दे सकते हैं। देखो जो हांस वुल्फ था वो क्या था, वो ऑर्केस्ट्रा में सेलो बजाता था। He played cello in the orchestra. और वो कहाँ से था, डसलडॉर्फ से था। और जो जिम था वो एक टीचर था, स्कूल टीचर, डॉर्सेट नाम की जगह पे। क्लियर? चलो, Had Hans Wolf even been to Dorset? Why did he say he knew it? क्या जो हांस वुल्फ था, जो ऑफिसर था जर्मनी का, क्या वो कभी भी डॉर्सेट जो कि इंग्लैंड में था वहां गया था? और नहीं गया था तो उसने क्यों बोला कि वो जानता था? देखो भाई नहीं, हांस वुल्फ कभी भी डॉर्सेट नहीं गया था। उसने ये सब कहाँ से, अपने स्कूल से और बुक से सीखा था इंग्लिश सीखने के लिए, इसलिए उसने डॉर्सेट का नाम सुना था। Do you think Jim McPherson came back from the war? How do you know this? क्या आपको लगता है कि जो जिम था वो वापस आया था वॉर से? तो no, it's most likely that Jim McPherson did not come back from the war. मतलब उसकी वॉर में ही डेथ हो गई और वो वॉर से वापस नहीं आया। क्यों? In the sellotape notepad it was written that that the last letter was Jim's last. तो उस सेलो टेप से जो चिपका हुआ नोट था उस पर क्या लिखा था? जिम्स लास्ट लेटर। मतलब समझ में आया आपको कि ये जिम का लास्ट लेटर था, इसके बाद ना उसका कभी कोई लेटर आया ना कभी जिम वापस आया। कॉनी मैकफरसन जो उनकी वाइफ थी, उन्होंने उसके बाद कभी कोई लेटर रिसीव नहीं करा, जिससे पता चलता है कि मैकफरसन जो जिम थे उनकी डेथ हो गई। ये incident took place around the earlier part of World War One. आगे का आप छोड़ सकते हो, स्किप कर सकते हो, क्योंकि आपकी एनसीईआरटी में नहीं गिवन है ये। तो भाई आंसर लिखने वाले थोड़ा ज्यादा बता देते हैं। Why did the author go to the Bridport? अब ऑथर ब्रिडपोर्ट क्यों गया, क्यों गया था? जब ऑथर ने वो पूरी जो लेटर था उसे पढ़ा तो उसने सोच लिया कि यार ये जो लेटर है ये सही इंसान तक पहुंचना चाहिए कैसे भी, तो इसीलिए ब्रिडपोर्ट वो गया, क्योंकि उस वहां पे जो नोट था, जो लेटर था, उसमें एड्रेस था मिसेस मैकफरसन के नाम का, जो कि कहाँ पे था, ब्रिडपोर्ट में। तो एड्रेस था Mrs McPherson, 12 Copper Beeches, Bridport, इस जगह पर, एंड डॉर्सेट। और वो जल्दी से जल्दी उस, उनको वो लेटर वापस देना चाहता था। How old was Mrs McPherson now and where was she? अब मिसेस मैकफरसन की एज क्या थी जब ऑथर उनसे मिला? तो जब ऑथर उनसे मिला वो 102 साल की थी, एक नर्सिंग होम में थी, बर्लिंगटन हाउस में, जो कि डॉर्केस्टर रोड पे था और टाउन के ऑपोजिट था, साइड था, जहां उनका पहला एड्रेस था। <clears throat> Who did Connie MacPherson think her visitor was? अब ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब कॉनी इतनी 102 साल की बुढ़ी थी, उन्हें लगा जब ऑथर आया तो उन्हें क्या लगा कि वो कौन था? तो कॉनी इतनी बुढ़ी हो चुकी थी कि उन्हें लगा कि उनका जो हस्बैंड था जिम, वो वापस आ गया। Which sentence in the text shows that the visitor did not try to hide his identity? और किस सेंटेंस से पता चलता है कि जो विजिटर था वो अपनी आइडेंटिटी नहीं छुपा रहा था? The sentence which shows that the visitor did not try to hide his identity is, I explained about the desk, about how I found it, but I don't think she was listening. तो उसने अपने बारे में सब कुछ बताया, उसने बताया कि लेटर उसे कैसे मिला, कैसे वो टेबल उसने खरीदी, बट वो सुन ही नहीं रही थी। सो वर्किंग विद टेक्स्ट आप छोड़ सकते हो क्योंकि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टिल हम कोशिश करते हैं, देखते हैं कुछ मेन मेन क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है वो वाले क्वेश्चन कर पाए। So do you think the title of the story is suitable? Important question कर सकते हो। देखो <clears throat> यस भाई, हाँ जी, ये जो टाइटल है ना best Christmas present in the world, ये जस्टिफाइड है। क्यों? क्योंकि जो क्रिसमस की स्पिरिट है ना, वो theme that prevail throughout the story, वो क्रिसमस की जो थीम है वो पूरी कहानी में लगातार बनी हुई है। जो मैसेज है क्रिसमस की पीस का, गुडविल का, वो क्लियरली स्टोरी से निकल के बाहर आया है। क्रिसमस डे था, रेजिंग वॉर के बीच में दो जंग लड़ रही थी और लोग आपस में साथ में आए, उन्होंने पीस सेलिब्रेट करी, दो सोल्जर्स थे। तो again it was on a Christmas day. और उसके अलावा क्रिसमस डे वाले दिन ही नरेटर ने ये सब पूरी जो लेटर था वो पढ़ा। सो इसीलिए ये जो टाइटल है ना एकदम सूटेबल है। तो ये सब हमने पढ़ लिया। अब हम लास्ट चीज़ क्या है और सूटेबल टाइटल कौन से हो सकते हैं? A Christmas wish come true, someday at Christmas, the Christmas message. तो देखो क्रिसमस तो आना ही चाहिए, राइट? तो बस ये क्वेश्चन हो गया। What is Connie's Christmas present? तो भाई क्या था कॉनी का क्रिसमस प्रेजेंट, कौन सा बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट था वर्ल्ड में, अब जानते हैं। <clears throat> When the narrator came to see Connie and gave her the box, she mistook him for her husband Jim. तो जब नरेटर वहाँ पहुँचा और उसने सब कहानी बताई, बट कॉनी इतनी बुढ़ी हो चुकी थी कि उन्हें लगा कि उनका हस्बैंड वापस आ गया। She thought that Jim had come from Christmas. उन्हें लगा कि जिम जो है वो क्रिसमस के लिए घर वापस आ गया है। This was Connie's Christmas present. और ये कॉनी का क्रिसमस प्रेजेंट था, उसके लिए बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट वर्ल्ड में था, बिकॉज क्योंकि जो जिम था उनका हस्बैंड, उसने अपने लेटर में लिखा था कि वो हर क्रिसमस आएगा, और वो उन लेटर को बार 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 पढ़ती थी इतनी बुढ़ी होके भी, और ना उन्हें फाइनली लग रहा था कि क्रिसमस वो जिम वापस आ गया है, तो वो बहुत ज़्यादा खुश थी। क्लियर? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई अलग-अलग तरीके बताओ जिसमें जर्मन और ब्रिटिश सोल्जर्स जो थे वो साथ में एंजॉय कर रहे थे, दोस्त बन गए।
The British and the German troops celebrated Christmas with each other. They enjoyed each other's food, important, each other food. All of them were smoking, laughing, talking, drinking, eating. सारे इंपॉर्टेंट लाइन है। हांस वुल्फ और जिम मैकफरसन जो थे, दोनों के सोल्जर जो मेन कौन थे, ऑफिसर्स थे, इन दोनों ने साथ में केक शेयर करा जो कॉनी ने बनाया था। उसके अलावा उन्होंने Bathsheba, Gabriel, Oak, Sergeant Roy, Dorset, इन सारी चीज़ों के बारे में बातें करी। उन्होंने ये बातें तक करी कि उन्हें कौन कौन सी बुक्स पसंद हैं, हर चीज़ पे वो एग्री कर रहे थे। दोनों ट्रूप्स ने साथ में मिलकर फुटबॉल मैच भी करा जिसमें जिम और हांस ने चीयर करा, ताली बजाई, अपने फीट जो थे, पैर थे, उनको स्टैम्प धप धप मार रहे थे एनर्जी के लिए। उसके अलावा उन्होंने रात में कैरल्स भी गाई साथ में। इन दिस वे उन्होंने साथ में क्रिसमस एंजॉय करा और बहुत सारी दोस्ती और कॉमन चीज़ें फाइंड कर ली बीच में। Do you think the soldiers of two armies are like each other? क्या दोनों सेम थे? हाँ जी, देखो कैसे सेम थे, इनके पॉइंट्स बताता हूँ आपको। पहली बात, दोनों ही क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे थे, दोनों ही आर्मी ने फूड, टाइम सब कुछ शेयर करा, साथ में जो टाइम मतलब स्मोक करा, लाफ, टॉकिंग, ड्रिंकिंग सब एंजॉय करा। उन्होंने साथ में फुटबॉल मैच भी खेला और ये माना कि यार ये जो कन्फ्लिक्ट चल रहे हैं देश में, इन सबसे ऊपर हमें ना इस सबको ख़त्म करना चाहिए। तो इससे पता चलता है कि दोनों सेम थे यार। दे एग्रीड, वो मानते थे कि जो वॉर है इससे बहुत नुकसान होता है। उसके अलावा उन्होंने रात में कैरल्स भी गाई और ये उम्मीद करी कि एक दूसरे की फैमिली से वो जल्दी मिल पाए। Why do Jim and Hans think that game और स्पोर्ट बकवास क्वेश्चन है। Why do you think the desk had been sold? ये भी देखो, जो डेस्क थी वो बहुत पुरानी हो गई थी, इसीलिए वो बिकी। देखो हुआ क्या था, वो जो घर था कॉनी जिसमें रहती थी उसमें आग लग गई थी कैंडल्स की वजह से, जिससे वो टेबल जल गई थी और वो जली हुई टेबल जो थी अब वो किसी काम की नहीं थी, इसीलिए वो कबाड़ घर में पहुंच गई थी और वहां से वो बिक गई। सो दिस वाज स्टोरी, ठीक है। सो बस इसी के साथ इतने क्वेश्चंस इनफ है। अब आप इस चैप्टर को अच्छे से कवर कर सकते हो, आपके सामने कोई भी क्वेश्चन मैं डाल दूंगा आप कर लोगे, मुझे इतना कॉन्फिडेंस है तुम पे। अब तुम बताओ है कि नहीं, है ना? वेरी गुड। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो बस आपको सिंपली इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, दैट्स इट। और हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जहां पे आपके आप ज्वाइन कर सकते हो हमारा बैच, हमारा ग्रुप। खूब मस्ती करते हैं हम वहाँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खूब मस्ती करते रहिए, मौज मस्ती करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।